मैं दीपिका एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hockey Asian Champions Trophy 2023 की, जहां पर भारत आज के दिन अपने इस टूर्नामेंट का तीसरा मुकाबला खेलती हुई नजर आई Malaysia के खिलाफ। और भारत ने अपने इस मैच को 5-0 से जीतते हुए वो पॉइंट्स टेबल में टॉप पर पहुंच गई है। बात की जाए मुकाबले की तो भारत काफ़ी एक्सेलेंट परफॉर्म करता हुआ नजर आया फ्रॉम स्टार्ट टू फिनिश। वहीं बात की जाए तो भारत के खिलाड़ी कार्थिसेल्वम ने भारत को पहला गोल दिलाया जो कि आया पंद्रहवें मिनट में, जिसके बाद दो पेनल्टी कॉर्नर्स को सक्सेसफुली कन्वर्ट किया गया भारत की तरफ से, जिसके साथ भारत 3-0 की लीड में पहुंच गया, जहां पर एक पेनल्टी कॉर्नर वाइस कप्तान हार्दिक सिंह ने गोल में तब्दील किया, वहीं दूसरा कप्तान हरमनप्रीत सिंह ने, जिसके कुछ समय बाद एक मिनट के अंदर अंदर दो और गोल्स मारने में कामयाब रही Indian Team. और ये गोल मारे भारत की तरफ से गुरजंत सिंह और जुगराज सिंह ने, और इसी के साथ भारत ने अपने इस मुकाबले को 5-0 से जीत लिया है। वहीं भारत इसी के साथ सात पॉइंट्स के साथ टॉप पर पहुंच गई है। वहीं दूसरे स्थान पर Malaysia with with a score of six points. वहीं बात की जाए तो आज के दिन दो और मुकाबले खेले गए जिनके रिजल्ट्स की अगर बात की जाए तो पहला मुकाबला रहा चाइना और कोरिया के बीच, जहां पर एक एक का ड्रॉ रहा। वहीं दूसरे मुकाबले में भी ड्रॉ ही देखने को मिला जो कि रहा पाकिस्तान और जापान के बीच, जहां पर तीन तीन से मैच ड्रॉ हो गया। वहीं अभी एक नज़र डाल लेते हैं कंप्लीट पॉइंट्स टेबल की ओर। तो जैसे कि मैंने बताया कि टॉप पर पहुंच गई है Indian Team सात पॉइंट्स के साथ, वहीं दूसरे स्थान पर है Malaysia छह पॉइंट्स के साथ, तीसरे स्थान पर है साउथ कोरिया, वहीं चौथे स्थान पर है जापान, पांचवें पर है पाकिस्तान और छठे पर है चाइना। अब कल के दिन भारत का मुकाबला रहने वाला है साउथ कोरिया के खिलाफ रात साढ़े आठ बजे। तो आप सभी ज़रूर जुड़ जाइएगा इस मुकाबले को लाइव देखने के लिए और आप इसको लाइव एंजॉय कर सकते हैं Star Sports First, Star Sports Select H D two और फैन कोड ऐप पर। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट जानने के लिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहें, इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.